मेरी चिंता यह नहीं है कि भगवान हमारे पक्ष में है या नहीं मेरी सबसे बड़ी चिंता भगवान के पक्ष में होना है क्योंकि भगवान हमेशा सही होते हैं आप सभी लोगों को कुछ समय के लिए और कुछ लोगों को हर समय मूर्ख बना सकते हैं लेकिन आप सभी लोगों को हर समय मूर्ख नहीं बना सकते अधिकांश लोग उतने ही खुश होते हैं जितना वे अपने मन में सोचते हैं किसी भी आदमी की याददाशत इतनी अच्छी नहीं होती कि वह सफल जूठा हो सके मानवी एक्रिया को कुछ हद तक बदला जा सकता है लेकिन मानव सोभाव को नहीं बदला जा सकता आम दिखने वाले लोग दुनिया में सबसे अच्छे होते हैं यही कारण है कि भगवान ऐसे बहुत से लोग बनाते हैं आप आज से बचकर कल की जिम्मेदारी से नहीं बच सकते हैं चुप रहना और मुर्क समझे जाना बेहतर है बजाए इसके की बोल कर सभी संदेह दूर कर दिये जाएं कल के लिए कुछ भी मत छोड़ो जो आज किया जा सकता है हम शिकायत कर सकते हैं कि गुलाब की जाड़ियों में कांटे होते हैं या खुश हो सकते हैं कि कांटेदार जाड़ियों में गुलाब होते हैं हर आदमी की खुशी उसकी अपनी जिम्मेदारी है अगर मुझे मार दिया जाता है तो मैं सिर्फ एक बार मर सकता हूँ मैं एक बुरा इंसान बनने की बजाए एक छोटा सा इंसान बनना पसंद करूँगा हमेशा याद रखें कि सफलता के लिए आपका अपना संकल्ब किसी भी अन्य चीज से ज्यादा महत्वपूर्ण है मैं आज सफल हूँ क्योंकि मेरे पास एक ऐसा दोस्त था जो मुझ पर विश्वास करता था और मेरे पास उसे निराश करने का साहस नहीं था जब मैं अच्छा करता हूँ तो मुझे अच्छा लगता है जब मैं बुरा करता हूँ तो मुझे बुरा लगता है यही मेरा धर्म है मैं तैयारी करूँगा और किसी दिन मेरा मौका आएगा अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें